सरकार के नए नियम के मताबिक बीमा का पैसा डूप सकता है लोग बीमा इसले कराते हैं कि उनके मुश्किल वक्त में कामा है लेकिन सरकार ने एक नियम बदल दिया है ऐसे में बीमा पूरा होने पर अगर आपने उसका पैसा लेने में देर की तो ये पैसा डूब सकता है इसलिए जरूरी है कि लोग बीमा मेच्चोर होने पर जल से जल उसका पैसा लेने की कोशिश करें कई घरों में ऐसा भी देखा गया है कि किसी का बीमा है लेकिन उसकी जानकारी घर वालों को नहीं है ऐसे में बीमा पूरा होने या उसके क्लेम लेने में देर की गई तो ये पैसा डूब जाएगा इसलिए जरूरी है कि अगर बीमा कराया है तो उसकी और उससे संबंदेत कागजात की जानकारी घर पर सभी जिम्मदार लोगों को दे आपको बता दे कि IRDA ने नए आदेश जारी किये है जिसके तहत देश की सभी इंशॉरेंस कमपणियों को बीमा पॉलिसी की मिचॉरिटी के दस साल बात के अनक्लेम्ड अमाउंड को सीनियर सिटिजन वेलफर फंड में ट्रांसफर करना होगा IRDA ने साफ किया है कि ये नियम LIC सहीद देश की सभी इंश कमपणियों पर लाबू होगा इसके अलावा IRDA ने इंश कमपणियों से कहा है कि वे अपने वेबसाइट पर इस बावत जानकारी देंगी इसमें बीना क्लेम वाली कितनी रकम है उसके बारे में बताया जाएगा इसके अलावा इस जानकारी को प्रतिक 6 महिने में अपडेट भी करना होगा